श्री गुरुवे नमः। नमस्कार, मैं सूरज मिश्रा आप लोगों का astro गुरु astro Tak पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। यह आज तक का astro tak विशेष प्रोग्राम आपके पास धर्म एवं ज्योतिष से जुड़ी विशेष जानकारियों को लेकर आता है। आज हम बात करेंगे आप के एंजाइटिस रोग के बारे में, और वो राशि है जो एंजाइटिस रोग जिससे व्यक्ति काफ़ी परेशान रहते हैं और कारण का एक सडनली मूड चेंज हो जाता है, काफ़ी परेशान रहते हैं, मतलब रहते रहते उनको क्रोध करने का मन या रोने का मन या तमाम चीज़ें इस प्रकार की होती रहती है। उसके उपचार के बारे में बात करेंगे। और वो राशि, चूंकि यह एपिसोड राशिवार चल रहा है, तो ये राशि है मकर। जी हाँ, मकर राशि वाले जातकों के एंजाइटिस रोग के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले आ, हम बता दें कि मकर राशि वाले जातक अपने इस एंजाइटिस रोग, ये जो एंजाइटिस होता है ये मन से संबंधित होता है और इसका मूल कारक होता है चंद्रमा, और इस कारण हमने राशि बार इसका उपचार ढूंढ निकाला है और लोगों को बताने का प्रयास कर रहा हूँ ज्योतिष के माध्यम से। और निश्चित तौर पर मैंने जो पहले कुछ राशियों के बारे में बताया उससे लोगों को फ़ायदा भी हो रहा है। तो फिर आगे मैंने सोचा कि मैं बारह राशियों के इसके बारे में पूरा करता हूँ, तो मकर राशि के बारे में बता रहा हूँ। देखिए, मकर राशि वाले जातक को सबसे पहले जिन्हें एंजाइटिस रोग इत्यादि है तो उनको सबसे प्रथम काम ये करना है कि उनको स्नान करने से पूर्व, जब वो स्नान करने जाएं तो उससे पूर्व सरसों का जो तेल है उसका एक बूंद जल में जरूर गिराएं, एक बूंद जल में गिराएं और सरसों के तेल को दान भी करना है। तो दान करने की प्रक्रिया बताएंगे। तो पहले स्नान करने की प्रक्रिया में सरसों का तेल एक बूंद डालना है जल में और उस जल से स्नान करना है। स्नान करने के उपरांत आपको पक्षियों को जल देना है। जी हाँ, एंजाइटिस रोग जिनको है उनको पक्षियों को जल दें या पक्षियों की चहचहाट मकर राशि वाले जातक हैं जो सुनेंगे उनसे एक ध्वनि चिकित्सा के आधार पर उनका जो है मन स्थिर रहेगा। दूसरा, मकर राशि वाले जातकों के लिए स्नान करने के बाद आप पूजन काल में जब जाते हैं पूजन करने के लिए तो आपको हनुमान चालीसा पढ़ना है। ये आप निश्चित तौर पर बांध लें, हनुमान चालीसा पढ़ना है और हनुमान बाण का भी प्रयोग मकर राशि वाले जातकों को करना है। बजरंग बाण, उनको बजरंग बाण पढ़ना है। दूसरी बात, शनिवार के दिन आपको काले कपड़े में सात अनाज दान करने हैं। शनिवार के दिन काले कपड़े में सात अनाज दान करने हैं। और संध्या के समय जब संध्या हो जाए तो प्रत्येक दिन पीपल वृक्ष के नीचे, रविवार को सिर्फ छोड़कर पीपल वृक्ष के नीचे एक दीप डालना है और दीप डालकर आपको ध्यान करना है। आप जब दीप डालने जाइएगा तो दीप डालने के बाद उस अस्वस्थ यानी पीपल वृक्ष को प्रणाम करें और चंद्रमा का वहां बैठकर ध्यान करें। और चंद्रमा को ध्यान करते वक्त आप संभव हो सके तो आगे में एक जल जरूर रखें। पीपल वृक्ष के नीचे बैठ सकते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं बैठ सकते तो आप आ जाएं और अपना जो घर है वहाँ स्थल पर छत पे या जहाँ भी चंद्रमा को आप देख सकते हैं खुली आंखों से, वहाँ आप उनका ध्यान करें आगे में जल रखकर। उस हाँ, एक और बात, पंद्रह दिन तक तो चंद्रमा दिखता है, पंद्रह दिन के बाद धीरे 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 चंद्रमा छोटा होता जा रहा जाता है कृष्ण पक्ष में और नहीं दिखता है। तो उस समय भी क्या करें, तो उस समय भी आप कुछ नहीं, वो आकाश चूंकि चंद्रमा है वह हमें दृष्टिगोचर नहीं हो रहा है, बस इतना ही फर्क है। तो आप आसमान दीप डालने के बाद आसमान के नीचे बैठें और आसमान की ओर देखकर ओम का ध्यान करेंगे। मकर राशि वाले जातक ओम का ध्यान करने के प्रभाव से आप देखेंगे कि इस प्रकार की जो समस्याएं आपकी जो उत्पन्न हो रही है उन समस्याओं का आपको निदान दिखने लगेगा, यानी चित्तवृत्ति आपकी शांत रहने लगेगी। दूसरा, आपको रात्रि में जब आप सोने जाने लगे तो आप अपने बिछावन के नीचे नीला रुमाल या चादर को नीला चादर का प्रयोग करें। आप ऐसा करने से आपको यह बात मैं एकदम सौ प्रतिशत दावे के साथ कह सकता हूं कि यदि जो मैंने उपचार बताए हैं मकर राशि वाले जातकों के लिए, ये उपचार आप लोग करते हैं तो निश्चित तौर पर आप एंजाइटिस रोग से, जो एंजाइटिस एक बड़ी समस्या के रूप में आज के दौर में उभर रही है, चूँकि प्रतिस्पर्धा का दौर है, सब विकास करना चाहता है और विकास के क्रम में काफ़ी बड़ी बड़ी समस्याओं को, क्योंकि विकास करेंगे तो समस्या आएगी, तो समस्या के कारण जो है मानसिक रूप से वह परेशान हो जाता है। उसके उपचार के लिए यह एंजाइटिस रोग अक्सर व्यक्ति को उसका उपचार है मकर राशि वाले जगहों को जातकों का, जो मैंने मैंने अभी आपको बताया। और सोने से जस्ट पहले आपको अपने माता पिता का ध्यान करके उन्हें प्रणाम करना है, या वो आसपास रह रहे हों तो उन्हें प्रणाम कर लेना है और उसके बाद जाके सो लेना है। तो मकर राशि वाले जातकों को जो उपचार बताया, मुझे विश्वास है कि आप लोग इस उपचारों को करेंगे और निश्चित तौर पर आपको एंजाइटिस रोग से निदान मिलेगा। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद, नमः पार्वती पतये, नमस्कार।